हेलो दोस्तों, सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से चैनल पर बिहार के इतिहास का पार्ट नंबर फाइव। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन या फिर मौर्य प्रशासन। आज का टॉपिक रहने वाला है। history का काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है क्योंकि ज़्यादातर एग्जाम्स में इससे क्वेश्चंस देखे गए हैं। एग्जामिनर्स जनरली क्वेश्चन बनाने इससे पसंद करते हैं इस टॉपिक से और इससे टर्म बेस्ड क्वेश्चन आपको ज़्यादा देखने को मिलते हैं। टर्म का क्या मतलब है, आपसे प्रशासन पूछा जाता है। टर्म का मतलब कि बताइए प्रधानमंत्री कौन होता था, प्रधानमंत्री को कहते क्या थे, कौन कौन से कर इकट्ठा किए जाते थे, जल पर लगने वाला कर किस नाम से जाना जाता था, सर्विस टैक्स जो लगता था वो किस नाम से जाना जाता था, सिक्के किस नाम से जाने जाते थे और रेवेन्यू कलेक्ट करने वाले किस नाम से जाने जाते थे, कितने प्रांत होते थे, ये सब चीज़ें इसमें हम डिस्कस करेंगे और इससे भी क्वेश्चंस आते रहे हैं और आगे भी आ सकते हैं। bpsc prelims में आपके में आ सकते हैं। बिहार gk का पूरा सीरीज चल रहा है तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसमें। तो सारी चीज़ों को हम डिस्कस करना शुरू करते हैं। सबसे पहले बैकग्राउंड। स्मिथ ने मौर्यों की सीमा को या फिर मौर्य साम्राज्य की सीमा को भारत की वैज्ञानिक या भौगोलिक सीमा कहा है। ऐसा कहने का कारण स्पष्ट है, हम लोग पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं पूरे एम्पायर के बारे में। एम्पायर पहले जो जन होते थे वैदिक काल में, उत्तर वैदिक काल में जनपद बने थे सोलह, और जनपदों में भी जो श्रेष्ठ आगे आए थे उनको फिर साम्राज्य कहा जाने लगा था। साम्राज्य जनपदों से बड़े होते थे, दो तीन जनपदों के बराबर हो सकते थे। काफ़ी सारा भाग मगध ने कवर कर लिया था मौर्य काल में, और इस वजह से अब जनपद ना होकर के साम्राज्य हो गया था और लिटरली भारत को रिप्रेजेंट करने लगा था मौर्य काल में, जो भी साम्राज्य था इनका मगध में। मौर्यों का विशाल साम्राज्य प्रशासनिक दृष्टिकोण से राष्ट्र कहलाने लगा था, यानी कि एक देश एक नेशन। संपूर्ण राष्ट्र चंद्रगुप्त मौर्य बिंदुसार के समय में चार राज्य चक्रों में बटा रहता था जनरली, और अशोक के समय में पांच राज्यों या चक्रों में या प्रांतों में विभाजित देखा गया था। तो ये पांच जो चक्र या फिर प्रांत है, इनका नाम आप ध्यान रख सकते हैं, पूछ सकते हैं कि बताइए कौन सा इनमें से मौर्य काल में प्रांत नहीं हुआ करता था। इस तरह क्वेश्चंस बनते हैं। उत्तरापथ हुआ करता था एक प्रांत, अवंती हुआ करता था, दक्षिणापथ हुआ करता था, आपका प्राची हुआ करता था और कलिंग हुआ करता था। तो इन सब के बारे में हम बहुत डीप नहीं जाएंगे, हम लोग पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं इनकी राजधानी वगैरह क्या हो सकती हैं और कौन-कौन से प्रदेश ये कवर करते हैं आज के मैप के हिसाब से अगर हम प्रेजेंट में देखें तो। तो उत्तरापथ में आप देखेंगे अफगानिस्तान, जम्मू कश्मीर प्रेजेंट में, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पाकिस्तान, पंजाब, ये सब सम्मिलित होंगे। अवंती का क्षेत्र हमने कल मैप में आपको दिखाया था, उज्जैनी इसकी राजधानी रहेगी। राजस्थान, गुजरात, पश्चिमी मध्य प्रदेश वगैरह इसमें शामिल होंगे। इसी तरह दक्षिणापथ में डेक्कन का रीजन आ जाएगा, महाराष्ट्र का, गोवा का, कर्नाटक का, आंध्र प्रदेश का, मध्य प्रदेश का, तो ये सब हो जाएंगे इसमें। तो नाम जरूर ध्यान रख लीजिएगा एकदम, अवंती, उत्तरापथ, दक्षिणापथ, प्राची और आपका कलिंग।
अब राष्ट्र के प्रांत के मंडल के जनपद, ये सब हमको हायरार्की देखनी है, कैसे यहाँ पर विभाजित किया जाता था एडमिनिस्ट्रेशन को, ये देखना इंपॉर्टेंट है। सबसे छोटी इकाई सबसे पहले देखी कौन सी होती थी? सबसे छोटी इकाई यहाँ पर लिखा हुआ है ग्राम होती थी, यानी एक ग्राम जो है एडमिनिस्ट्रेशन की सबसे छोटी इकाई होती थी। ये समझ गए आप। राष्ट्र हम लोग देख चुके हैं पूरे इनके शासनकाल में जितना भी एरिया होता था उसको बोलते थे। तो अब हायरार्की देखिए, सबसे छोटा क्या हो जाएगा ग्राम, सौ ग्रामों का समूह क्या हो जाएगा संग्रहण हो जाएगा, दो सौ गांवों का समूह क्या हो जाएगा खार्चिटिक हो जाएगा, चार सौ गांवों का समूह क्या हो जाएगा द्रोणमुख हो जाएगा, और आठ सौ गांवों का समूह क्या हो जाएगा स्थानिक हो जाएगा। तो एक स्थानिक में कितने द्रोणमुख आएंगे दो, एक स्थानिक में कितने खार्चिटिक आएंगे चार, एक स्थानिक में कितने संग्रहण आएंगे आठ, और एक स्थानिक में कितने ग्राम आएंगे वो आएंगे आठ सौ। तो आई होप हायरार्की आप समझ गए होंगे। तो अगर कोई भी क्वेश्चन इससे बना दें तो आप याद रख लीजिएगा, एक बार मन में आंखें बंद करके दोहरा लीजिए। आंखें बंद करिए, अब मेरी बात सुनिए। स्थानिक, द्रोणमुख, खार्चिटिक और संग्रहण और फिर ग्राम। तो ग्राम तो याद रखना काफ़ी आसान है, आज भी ग्राम मतलब छोटी इकाई में ही आते हैं, और बाकी ये ध्यान रख लीजिएगा। आगे बहुत से ऐसे टर्म आने वाले हैं, जो लोग भी रिक्वेस्ट, मतलब जो लोग भी देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि एक बार आप इन टर्म्स को लिख लीजिएगा कहीं पर भी। बाकी पेड मेंबर्स को पीडीएफ मिल जाएगी ऐसी की ऐसी। तो अब एरिया की हायरार्की देख ली गई, अब अधिकारियों के बारे में देख लेते हैं हम लोग। अर्थशास्त्र में, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में उच्च स्तरीय अधिकारियों को तीर्थ कहा गया है, ये ध्यान रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अधिकारियों को क्या कहते थे? तीर्थ कहते थे। अब तीर्थों का भी अलग अलग डिवीज़न है, अट्ठारह तीर्थों का यहाँ पर डिवीज़न किया गया है, मतलब अट्ठारह तरह के विभाग को बांटा गया, अट्ठारह डिपार्टमेंट्स होते थे, उनमें अट्ठारह तरह के अधिकारी होते थे। मुख्य तीर्थ यानी कि मुख्य आपके अधिकारी कौन कौन से होते थे, ये यहाँ पर अर्थशास्त्र में बताया गया है। मंत्री होता था, पुरोहित होता था, सेनापति होता था, युवराज होता था और समाहर्ता होता था। ये मुख्य आपके तीर्थ या तो अधिकारी हुआ करते थे एडमिनिस्ट्रेशन के। कौन कौन से? मंत्री, पुरोहित, सेनापति, युवराज, समाहर्ता। तो आप इन चारों से तो अपरिचित हो चुके होंगे। मंत्री, पुरोहित जो पूजा वगैरह करेगा, मतलब यज्ञ वगैरह में जिसका रोल रहेगा, सेनापति जो सेना को देखेगा, कमांडर हो सकता है सेना का, युवराज राजा का बेटा, समाहर्ता। समाहर्ता के बारे में हम लोग देखते हैं। समाहर्ता का कार्य क्या होता था? समाहर्ता का कार्य अगर पूछ ले एग्जाम में तो इसका कार्य होता था राजस्व एकत्रित करना और जिले में कानून व्यवस्था देखना। तो दो कार्य इसके होते थे। जनपद का प्रधान समाहर्ता होता था। एक डिस्ट्रिक्ट का हेड कौन सा होता था? सॉरी डिस्ट्रिक्ट में बोल रहा हूँ इसको, जनपद का आपका प्रधान होता था समाहर्ता, और न्यायिक कार्यों को भी देखता था। इस, इस वजह से इसकी शक्ति जो थी वो अर्ध न्यायिक तरह की थी, ये ध्यान रखेंगे। और मुख्य कार्य लेकिन राजस्व संग्रहित करना होता था। प्राइमरी वर्क इसका राजस्व इकट्ठा करना ही होता था। सेकेंडरी फंक्शन इसका होता था कानून व्यवस्था मेंटेन करना। समाहर्ता अपने जनपद में आय व्यय का, इनकम एक्सपेंडिचर का ब्यौरा रखता था और वार्षिक बजट को भी तैयार करता था, ये इसका रोल है। ग्रामीण क्षेत्र से बजट जो सॉरी ग्रामीण क्षेत्र से राजस्व यानी कि टैक्सेशन जो मिलता था, रेवेन्यू, उसको क्या कहते थे? राष्ट्र कहते थे। ये भी इंपॉर्टेंट टर्म है आपका।
राजस्व यानी कि रेवेन्यू जो मिलता था ग्रामीण क्षेत्र से जनपद के, वो क्या कहलाता था? राष्ट्र कहलाता था। लेकिन नगर से जो हमको रेवेन्यू मिलता था उसको दुर्ग कहलाते थे। तो दुर्ग और राष्ट्र दो रेवेन्यू होते थे अलग अलग। ग्रामीण क्षेत्र का क्या राष्ट्र और नगर क्षेत्र से प्राप्त होने वाला रेवेन्यू दुर्ग। दोनों प्रकार के राजस्व समाहर्ता ही जमा करता था और सीधे केंद्र के पास भेज देता था। इतना उसका वर्क था, कलेक्ट करना, इनकम एक्सपेंडिचर बता देना और बाकी टैक्स से क्या करना है वो दूसरा अधिकारी करता था। सन्निधाता भी हम इसके बारे में देखेंगे। राजकीय स्वामित्व वाली भूमि को सीता कहा जाता था, ये ध्यान रखिएगा जरूर। और सीता से जो प्राप्त आय होती थी उसको भी समाहर्ता ही कलेक्ट करता था। समाहर्ता जिले के पुलिस अधिकारी राजुक तथा प्रशासनिक नगर अधिकारी नगर व्यवहारिक के बीच समन्वय स्थापित करता था। समाहर्ता मौर्यकालीन प्रशासन का सबसे प्रमुख अधिकारी होता था, जिसकी नियुक्ति सीधे राजा के द्वारा की जाती थी। ये इंपॉर्टेंट है। तो लॉ एंड ऑर्डर कैसे मेंटेन करेगा, क्या खुद करेगा? नहीं, वो पुलिस अधिकारियों से करवाएगा जो कि राजुक वगैरह होते थे, प्रशासनिक नगर अधिकारी होते थे जो व्यवहारिक कानून वगैरह देखते थे, डिसिप्लिनरी फंक्शन जो देखते थे, उनके बीच में कोऑर्डिनेशन करना समाहर्ता का काम होता था। सन्निधाता, सन्निधाता कोषाध्यक्ष है, इसका रोल काफ़ी संकुचित है कि क्या करेगा समाहर्ता, जो भी राजस्व उसको देगा वो आ, कलेक्ट करके अपने पास रखेगा, बस यही सन्निधाता का मेन फंक्शन बताया गया है। अब ये तो हमारे कुछ मुख्य हो गए, अब कुछ सेकेंडरी हुआ करते थे, हमने अट्ठारह के बारे में बात की तो पाँच ही हो गए। अब उसके बाद बच रहे हैं आपके दस ग्यारह, उनको भी आप देख लीजिए, हो सकता है पूछ ले। सीता अध्यक्ष कौन होता था? राजकीय भूमि का अधिकारी। अब आपको सीता पता है क्या होता था टर्म, तो आप बता सकते हैं कि जो सीता का अध्यक्ष होगा वो राजकीय भूमि का अधिकारी का रोल प्ले करेगा। पन्याध्यक्ष क्या होता था? कारखाना और व्यापार अधीक्षक होता था, आ, क्योंकि पण जो है वो मुद्रा होती थी, राजकीय मुद्रा, इस वजह से पन्याध्यक्ष इसको कह दिया गया है। अभी हम देखेंगे मुद्रा के बारे में भी। आपका लोहाध्यक्ष होता था धातु नियंत्रक, विविधाध्यक्ष होता था चारागाह अधिकारी जो चारा वगैरह देखता था, पौतवाध्यक्ष होता था बाट और तराजू का अधिकारी जो देखता था, जो मेजरमेंट के जो इंस्ट्रूमेंट्स बेचे खरीदे जाते हैं उनमें मानकीकरण वगैरह कैसे होगा। रूपदर्शक सिक्का निरीक्षक होता था, धम्म महामात्य धर्म प्रसार और नैतिक उत्थान अधिकारी होता था जो धर्म वगैरह को प्रमोट करेगा। राजू क्या होता था? क्षेत्रीय गवर्नर होता था और न्याय और शांति का रक्षक होता था। आप इसका रोल एक पुलिस अधिकारी जैसा एज्यूम कर सकते हैं आज की डेट में। और प्रतिवाद राजा का निजी सचिव होता था और उसका पर्सनल सेक्रेटरी होता था प्रतिवाद। लक्षणाध्यक्ष क्या होता था? ये टकसाल अधिकारी होता था जो मिंट देखता था। एग्रोनोमोई क्या होता था? एग्रोनोमोई ये जिले का अधिकारी होता था। और एरिस्टोनोमोई क्या होता था? ये नगर का अधिकारी होता था। एरिस्टो और एग्रोनोमो में आप देख लीजिएगा अंतर। एग्रोनोमो क्या होगा? ये जिले का अधिकारी होगा एग्रोनोमोई, और एरिस्टोनोमोई क्या होगा? ये नगर का अधिकारी। अब मौर्यों की प्रशासनिक व्यवस्था में नगर प्रशासन का सर्वाधिक विवरण आपको मेगस्थनीज की इंडिका से प्राप्त होता है, ये सोर्स है। तो अगर हमको पूछे कि कहाँ कहाँ से हमको ये सब टर्म मिलते हैं, ज़्यादातर हमको मेगस्थनीज की इंडिका से मिलते हैं।
अब न्याय प्रणाली के बात, बारे में बात कर लेते हैं कि इसमें जुडिशियल सिस्टम कैसा होता था। मौर्य काल में दो प्रकार के न्यायालय होते थे, एक धर्मस्थीय होता था और एक होता था कंटक शोधन। तो धर्मस्थीय क्या होता था? आपका जी दीवानी न्यायालय होता था जैसे आज की डेट में होते हैं, और कंटक शोधन फौजदारी वाला न्यायालय होता था जैसे कि आज की डेट में होते हैं। सम्राट स्वयं न्याय प्रशासन का सर्वोच्च अधिकारी होता था, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है। अगर आपसे बना दे स्टेटमेंट की सर्वोच्च अधिकारी मौर्य प्रशासन में न्याय का कौन होता था? स्वयं सम्राट होता था, सुप्रीम लीडर जो राजा होता था। बाकी निचले स्तर पर छोटे छोटे न्यायालय भी काम करते थे, जैसे आज हमारे यहाँ पर भी होते हैं डेमोक्रेसी में। संग्रहण द्रोणमुख स्थानीय जनपद स्तर पर न्यायालय होते थे। सबसे ऊपर पाटलिपुत्र का केंद्रीय न्यायालय था, सुप्रीम कोर्ट जैसा इसको आप अज्यूम कर सकते हैं। अर्थशास्त्र का संपूर्ण चौथा अध्याय कंटक शोधन अदालत पर लिखा गया है। अर्थशास्त्र जो कौटिल्य या फिर चाणक्य ने लिखी है, उसका जो फोर्थ चैप्टर है उसमें कंटक शोधन यानी फौजदारी न्यायालय के बारे में पूरा बताया गया उसमें। मौर्य काल में गुप्तचर व्यवस्था काफ़ी अच्छी बताई गई है, कौटिल्य ने बताया है कि गुप्तचर गूढ़ पुरुषों को कहते थे। कौटिल्य ने गुप्तचरों का रोल बताया है काफ़ी इंपॉर्टेंट, और इसको राजा की आंख बताया है, यानी काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट रहता था एडमिनिस्ट्रेशन में गुप्तचरों का। गुप्तचर लगे रहते थे अधिकारियों के पीछे और अधिकारी इस डर से काम करते थे कि कहीं हमारी चुगली राजा से ना कर दी जाए। अर्थशास्त्र के अनुसार दो तरह के गुप्तचरों की व्यवस्था थी, एक संस्था जो स्थायी होते थे जो नियुक्त किए जाते थे राजा के द्वारा, और एक संचारा होते थे जो घूमते रहते थे और पार्ट टाइम उनको काम मिलता रहता था। अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी इकोनॉमी की यानी अर्थव्यवस्था की। अर्थव्यवस्था का प्रमुख स्रोत क्या था? कृषि था। कृषि से जो भी कर आता था वो यूज़ किया जाता था एडमिनिस्ट्रेशन में, लोगों को तनख्वाह वगैरह देने में और पूरे राज्य को रन करने में। कृषि, पशुपालन, व्यापार, वाणिज्य, ये सब सम्मिलित रूप से अर्थशास्त्र में इनको वार्ता कहा गया है। ये भी एक इंपॉर्टेंट टर्म हो गया आपका। और टैक्सेशन की दर कितनी थी? जनरली होती थी ये वन बाई सिक्स, ठीक है, पैदावार की वन बाई सिक्स देना पड़ता था, अब व्यापार की वन बाई सिक्स देना पड़ता था व्यापारी को। जंगल, वस्त्र उद्योग आदि पर राज्य का अधिकार माना जाता था कि जंगल से आप कुछ भी लेंगे मौर्य प्रशासन में, मौर्य प्रणाली में, तो उसको आपको कर के रूप में देना पड़ेगा राजा को। और जंगल से लकड़ी ऑब्टेन करेंगे तो आपको वन बाई सिक्स देना पड़ेगा कर के रूप में। वस्त्र ऑब्टेन ऑब्टेन करेंगे, वहाँ से जानवर लेंगे, मतलब जानवरों का शिकार करेंगे तो भी आपको उसमें देना पड़ेगा। मौर्य काल में जो करेंसी चलती थी, जो मुद्राएं चलती थी, वो चांदी की मुद्राएं चलती थी, आहत मुद्राएं होती थी। कहाँ कहाँ पर से आहत मुद्राएं हमको प्राप्त हुई, हमने चैप्टर नंबर वन history में देखा था, जो हमने किया था बिहार के इतिहास के स्रोत। इन पर मयूर पर्वत, अर्धचंद्र की मुहरें अंकित होती थी। बलि एक प्रकार का राजस्व होता था। हिरण्य एक नमक पर टैक्स होता था जो नगद में लिया जाता था। तो बलि और हिरण्य, इनका नाम ध्यान रखेंगे। हिरण्य क्या था? ये नमक पर लगने वाला टैक्स था जो कि मतलब नगद में ही मुद्राओं के फॉर्म में देना पड़ता था। लोग जब स्वयं सिक्के बनाते थे तो उनको राज्य को तेरह परसेंट करीब देना पड़ता था ब्याज, रूपिका के रूप में, रूपिका और प्रशिक्षण के लिए। तो ये भी ध्यान रखेंगे। वणिक करनाव और पत्तन कचरा गाहों और सड़कों पर तथा अन्य संसाधनों से प्राप्त राजस्व को राष्ट्र के नाम से जाना जाता था। तो ये आप ध्यान रखेंगे, राष्ट्र प्रमुख कर होता था, इसमें जो सड़कों पर लिया जाता था फॉरेस्ट प्रोडक्ट ऑब्टेन करने वालों से लिया जाता था तो जो मुख्य मुख्य टैक्स होता था वो राष्ट्र होता था। राजकीय भूमि से प्राप्त होने वाली आय सीता कहलाती थी, हम देख चुके हैं। भूमि भी सीता कहलाती थी और उससे जो आय आती थी वो भी सीता कहलाती थी। भू भूस्वामी को क्षेत्रक कहा जाता था, काश्तकार को उपवास कहा जाता था। तो ये टर्म ध्यान रखेंगे। भूस्वामी को जो लैंड ओनर होता था मौर्य प्रशासन में उसको क्षेत्रक कहते थे, जिससे कर लेते थे। राज्य की ओर सिंचाई का प्रबंध करना सेतुबंध कहलाता था, यानी कि राज्य सिंचाई के प्रबंध करता था और उस पर टैक्स भी लेता था, तो जो प्रबंध किया जाता था उसको सेतुबंध कहते थे। सिंचाई के लिए अलग से उपज का भाग लिया जाता था। अगर आप सिंचाई यूज़ करेंगे प्रशासन के द्वारा दी गई तो आपको अलग से कर देना पड़ेगा, उपज का वन बाई फाइव देना पड़ेगा। कहीं कहीं पर किसी किसी उपज का फसल के हिसाब से वन बाई थर्ड लिया जाता था इसमें, अगर आप सेतुबंध का इस्तेमाल करेंगे तो। पिंड कर पूरे गांव से एक बार वसूला जाता था। विविध कर नाम का कर यानी कि टैक्स लिया जाता था पशुओं की रक्षा के लिए। तो आप देख रहे हैं बहुत सारे कर लिए जाते थे, अब तो जीएसटी आ चुका है, ऐसा कुछ उनको भी सोचना चाहिए था इससे कि हमको याद न करना पड़े। खैर, मौर्य काल में निःशुल्क श्रम अर्थात बेगार को विष्टि कहा जाता था, यानी कि जो लोग कामगार होते थे, जैसे कि नाई होते थे, लकड़ी के सामान बनाने वाले होते थे, तो वो आ, उनका काम जो था वो सर्विस पर आधारित था, वो कुछ भी क्रिएट नहीं करते थे। तो उनसे कर इस तरह से लिया जाता था कि एक दिन आपको राजा के घर जा कर के बेड बनाना पड़ेगा लकड़ी का, एक दिन आपको राजा के घर जाके पुताई करनी पड़ेगी, राजा के दाढ़ी बाल बनाने पड़ेंगे नाई को, तो इस तरह से कर लेते थे, मतलब उनकी सर्विस से ही कर ले लेते थे, उनसे सर्विस ले लेते थे और इसी हिसाब से उनसे टैक्स ले लेते थे। देसी वस्तुओं पर चार प्रतिशत बिक्री और आयातित वस्तुओं पर दस प्रतिशत बिक्री कर लगाया जाता था। अब मेरे हिसाब से इतना डीप नहीं पूछेंगे, फिर भी हमने मेंशन कर दिया है। मौर्य काल में चार प्रमुख सड़क मार्ग होते थे, आप उनके नाम ध्यान रख सकते हैं, कहाँ से कहाँ जाते थे ये भी थोड़ा सा देख सकते हैं। उत्तरापथ जो है राजगीर से पुष्प कलावती को जोड़ता था, यानी पाटलिपुत्र से तक्षशिला को जोड़ता था। ये ये इस तरह से जाता था, करीब नॉर्थ से वेस्ट की तरफ जाने वाला ये मार्ग था, उत्तरापथ इसको आप कहते हैं। आप इनको हाईवे से कंपेयर कर सकते हैं जो हमारे राजमार्ग वगैरह होते हैं। हिमवंत मार्ग होता था, ये उत्तर में हिमालय की ओर जाता था, ये नॉर्थ में ही नॉर्थ की तरफ चला जाता था ऊपर। पाटलिपुत्र से काशी उज्जैन होते हुए पश्चिमी तट तक जाने वाला ये मार्ग था हिमवंत मार्ग। पाटलिपुत्र से ताम्रलिप्ति या ताम्रलुक तक जाने वाला मार्ग था ये। ये काशी से प्रतिष्ठान होते हुए मैसूर तक जाता था, यानी कि अब ये डेक्कन की तरफ जाने वाला मार्ग था। दक्षिण से अधिक मूल्यवान वस्तुएं आती थी, जैसे कि धातु, कीमती धातु, लकड़ी वगैरह, हाथी के दांत, सोना आदि हमको मतलब मौर्य प्रशासन कहाँ से मिलता था? आ, मिलता था डेक्कन की तरफ से। सो इसी वजह से कौटिल्य यानी कि चाणक्य ने जो है ज़्यादा महत्ता बताई है दक्षिण के मार्गों की अपनी लिटरेचर में।
मौर्य काल में व्यापार के दो प्रमुख साधन होते थे, एक जलीय मार्ग और स्थलीय मार्ग, यानी कि ज़मीन से जल जाने वाला हाईवेज वगैरह और नदियों के द्वारा जलीय मार्ग। चाणक्य के अनुसार जलीय मार्ग जो है वो ज़्यादा उपयोगी हुआ करते थे क्योंकि उनमें चोरी होने का खतरा कम होता था। हालांकि ये ज़रूर था कि कर लेते थे लेकिन व्यवस्था भी करते थे लोगों की, आ, कर लेते थे तो ये इंश्योर करते थे कि अगर व्यापारियों की चोरी हो जाएगी तो उसका जो भरपाई होगी वो सरकार करेगी। मतलब चोर आपका पैसा चुरा ले गया तो मतलब सरकार उसके लिए जिम्मेवार होगी। तो सरकार कर लेती ज़रूर थी लेकिन सुरक्षा भी देती थी। आप देखेंगे इसमें मौर्यों के लिए तक्षशिला विदेश व्यापार का प्रमुख केंद्र था, ये ज़रूर ध्यान रखेंगे। अगर पूछ ले कि बताइए मौर्यों के लिए हाँ, कौन सा विदेशी व्यापार के लिए प्रमुख केंद्र हुआ करता था, वो कौन सा होता था? तक्षशिला। तो ऐसे ही क्वेश्चंस बनते हैं, क्वेश्चन एक एक लाइन से एक एक कीवर्ड से बना सकते हैं history में, history बहुत ब्रॉड है। अब बंदरगाहों के बारे में बात कर लेते हैं, पोर्ट्स के बारे में। तो पश्चिमी तट पर बंदरगाह हैं जैसे कि भरूकक्ष, भड़ौच हुआ करती थी, सोपारा, बर्बरीक, मुंजरिश करके। अभी कहाँ कहाँ पर एग्जैक्टली होती थी आज के टाइम में ये हमको इतना नहीं पता है, लेकिन इनका नाम जरूर पता है। पूर्वी तट पर जो बंदरगाह होती थी यानी बे ऑफ बंगाल की तरफ, वो ताम्रलिप्ति की होती थी मेनली, और यहीं से व्यापार होता था, यहीं पर से कर वसूले जाते थे, शुल्क वसूला जाता था, वर्तनी वसूली जाती थी, गुलमदेय वसूला जाता था और अतिवाहक वसूला जाता था। कहाँ से? पश्चिमी तट पर ताम्रलिप्ति से। सॉरी यहाँ पर मैंने थोड़ा सा गलत बोल दिया, ताम्रलिप्ति से नहीं, ये general कर है, मतलब शुल्क जो है चुंगी कर होता था, वर्तनी ये सड़क टैक्स होता था, रोड टैक्स, गुलमदेय बटमार रक्षा से कर होता था, अतिवाहक ये सवारी कर होता था, यानी जो सवारी वगैरह ढोते थे ट्रांसपोर्ट वाले, उनसे जो टैक्स लिया जाता था वो अतिवाहक होता था। ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन का टैक्स। तो ये कुल मिलाकर के टैक्सेशन सिस्टम है पूरा। अब कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में राज्य के सात अंगों का वर्णन किया जिसको सप्तांग सिद्धांत कहते हैं। यानी कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में बताया है कि राज्य जो है ये सात अंगों से चलता है, यानी राज्य के सेंस ऑर्गन्स कौन कौन से होते हैं। राज्य के सेंस ऑर्गन्स होंगे राजा खुद, अमात्य यानी कि उसके मंत्री मिनिस्टर्स, जनपद, कोष यानी कि जो भी आपका रुपया पैसा चलाने के लिए, दंड, दंड यानी कि जुडिशियल व्यवस्था, और मित्र यानी कि आपके संबंध कैसे हैं पड़ोसी राज्यों से। तो ये सात अंग निर्धारित करते थे जो भी राज्य होते थे मौर्य काल में। सैन्य प्रशासन के बारे में अगर हम देखें तो महत्वपूर्ण भाग माना गया है, क्योंकि अगर बड़ा साम्राज्य है तो बड़ी सेना भी चाहिए उसकी रक्षा करने के लिए लगातार। हमने आपको बताया कि महापद्मनंद पहले थे मौर्य से, तो पहले से ही बहुत बड़े हाथियों की सेना हुआ करती थी, पैदल सैनिक होते थे। चंद्रगुप्त मौर्य ने जब शासन संभाला तो और भी अपनी सेना को, अपने सैन्य प्रशासन को ऑगमेंट किया। छः लाख पैदल सिपाही, तीस हज़ार घुड़सवार, नौ हज़ार रथ। आपको नंबर नहीं ध्यान रखना, ये आपको बताने के लिए शक्ति प्रदर्शन, समझ रहे हैं, यानी कि सैन्य प्रशासन काफ़ी मजबूत था, बड़ा साम्राज्य ऐसे नहीं चला रहे थे, पूरी डिफेंस सिस्टम रखते थे। सेनापति जो है विभाग का प्रधान अधिकारी होता था, तो ये तो अंडरस्टूड है, सेनापति होगा। युद्ध क्षेत्र में सेना का संचालन करने वाला अधिकारी नायक नावाध्यक्ष होता था, यानी कि जो आ, मतलब नेवी का कमांडर वो नावाध्यक्ष होता था और व्यापारिक पोत का अध्यक्ष भी होता था। जो भी वाणिज्यिक पोत होते थे जहाज़, उनको भी देखता था नावाध्यक्ष, और जो भी युद्ध पोत होते थे उनको भी देखता था। स्थायी सेना को मौल कहा जाता था, जंगली सेना को अटावी बल कहते थे, और किराए की सेना को जो मतलब युद्ध के समय ही क्रिएट की जाती थी उसको भूतक कहते थे। तो ये टर्म भी ध्यान रख सकते हैं। और जो आर्टिलरी को देखता था अस्त्र शस्त्र को, उसको आयुधगार अध्यक्ष कहते थे, यानी आर्टिलरी का हेड। अब सामाजिक आर्थिक जीवन, सोशियो इकोनॉमिक लाइफ कैसी होती थी यहाँ रहने वालों की। अब अर्थशास्त्र में चार समाजों का उल्लेख किया गया, चार वर्णों का, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र आदि। तो अपने अपने जन्म के हिसाब से लोग अपना काम करते थे, हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। ब्राह्मण वगैरह यज्ञ वगैरह करवाते थे, पुरोहित क्षत्रिय राजा होते थे, वैश्य अपना व्यापार धंधा करते थे, और शूद्र जो है ये निम्न काम करते थे, कपड़े सिलना वगैरह, छपाई करना, गंदगी साफ करना वगैरह, ये सब मतलब अपने जन्म के आधार पर काम होता था, स्किल के आधार पर नहीं। तो पहले भी देख चुके हैं। अशोक के शिलालेखों में भी दास और कर्मकारों का उल्लेख हुआ है, शूद्र जाति के लोग जिनको निम्न कार्य करवाए जाते थे। पुनर्विवाह और नियोग की अनुमति थी, ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, लेकिन बाहर जाने की स्वतंत्रता नहीं थी। विधवा पुनर्विवाह कर सकती थी लेकिन बाहर जाकर नहीं। कौटिल्य ने ऐसी स्त्रियों को अनिष्कासनी कहा है जिसने मतलब वहाँ पर रहकर ही दूसरा विवाह किया हो। मौर्य युग में गणिका और वैश्याओं का उल्लेख मिलता है, यानी कि प्रोस्टिट्यूट्स भी होते थे। बिल्कुल स्वतंत्र रूप से जो प्रोस्टिट्यूशन करती थी महिलाएं उनको रूपा जीवा कहा गया है, ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है आपके लिए। स्वतंत्र रूप से आ, मतलब विधवाएं जो है अगर रहती थी बिना दूसरा विवाह किए उनको सदैव वासिनी कहा गया है, ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है ये टर्म। इसके अलावा मौर्य काल में प्रौद्योगिकी शिक्षा का भी विकास हुआ, टेक्नोलॉजिकल एजुकेशन ऐसा बताया जाता है अलग अलग टेक्स्ट में, जिसकी व्यवस्था श्रेणियों द्वारा की जाती थी, कौन पढ़ेगा कौन नहीं, है मतलब कैटेगरी वाइज निर्धारित किया जाता था। नट नर्तक वगैरह भी एग्जिस्ट करते थे, नायक होते थे, तमाशा दिखाने वाले, बाजा बजाने वाले भी होते थे, और मनोरंजन ये किया करते थे। लोग मनोरंजन रिक्रिएशन के लिए डिपेंडेंट थे, जुआ पर, शराब पर और प्रोस्टिट्यूशन पर भी। तो ये तो आज भी हो रहा है, ये तो कुछ बदला नहीं आदिकाल से ही। राज्य की अर्थव्यवस्था कृषि, पशुपालन, वाणिज्य पर आधारित थी और इनको सम्मिलित रूप से वार्ता कहा गया, हम लोग देख चुके हैं। अर्थशास्त्र में धान की फसल को उत्तम और गन्ने की फसल को सबसे निकृष्ट बताया गया है, तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। मौर्यों की राजकीय मुद्रा पण हुआ करती थी, ये भी काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। करेंसी क्या होती थी मौर्यों की? पण होती थी, तभी तो पण्याध्यक्ष कहा गया है, जो करेंसी वगैरह का आ, मतलब अध्यक्ष हेड होता था। तीन बटे चार तोले के बराबर चांदी का सिक्का होता था ये पण का, मतलब करीब सेवन पॉइंट फाइव ग्राम्स का, क्योंकि एक तोला दस ग्राम का होता है, थ्री बाई फोर, हाँ इतना ही हो गया, सेवन पॉइंट फाइव ग्राम्स का एक चांदी का सिक्का होता था पण का। अधिकारियों को वेतन देने के लिए पण का प्रयोग किया जाता था। इस काल में सिक्के स्वर्ण, चांदी, तांबे के देखे गए हैं। सबसे स्वर्ण सिक्के निष्क देखे गए हैं और सुवर्ण चांदी के सिक्के पण या कर्षापण देखे गए हैं। या इसको मैंने हिंदी में इस वजह से नहीं लिखा है क्योंकि ये टाइप ही नहीं हो रहा था बहुत देर से। कर्षापण कहा गया है किसको?
स्वर्ण चांदी के सिक्कों को, और तांबे के सिक्कों को मसक या तो ककड़ी कहा गया है। तो चांदी के ककड़ी हो गए, सिक्के स्वर्ण चांदी वाले हो गए करशापण, और प्योर सोने के सिक्के निष्क हो गए। और इन सभी के सिक्कों को हम लोग पर्टिकुलरली आहत सिक्का बोलते हैं कलेक्टिवली। तो ये कुल मिलाकर बात थी मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। आई होप इतनी इन्फॉर्मेशन बिल्कुल काफ़ी है, आप किसी भी लेवल के क्वेश्चन इससे कर सकते हैं। फैक्ट मैंने आपको पूरे बता दिए, याद करना आपका काम है। हम लोग दोस्तों मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।